दोस्तो अगर आप भी विराट कोहली को भारती, क्रिकेट और बैंगलूरू का महतुपूर्ण खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जलूर कीजेगा दोस्तो बैंगलूरू की जीत के बाद विराट कोहली और गौतम गंभीर की लड़ाई पर मुख्यमंतरी योगी आदेतनात ने दे दिया संसनी खेज बयान जिया दोस्तो बैंगलूरू की टीम को लखनओ के खिलाब जीत मिल रही है ऐसे में जीत के बाद मुख्यमंतरी योगी आदेतनात ने विराट कोहली और गौतम गंभीर को फटकार लगाते हुए एक ऐसा बयान जारी कर दिया जिसको सुनकर आपके भी पैरोतले जमीन खिसक जाएगी तो अकिरकार बैंगलूरू की जीत के बाद मुख्यमंतरी योगी आदेतनात ने विराट कोहली और गतम गंभीर पर क्या बयान जारी किया यह तो आपको बताएंगे ही तो जाने के लिए वीडियो के पूरा इंट तक जरूर देखेंगे लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है बैंगलूरू की जीते हीरो कौन रहे अपनी राए हमें नीचे कमेंट बाक्स में जरूर दें दोस्तो आईपियल 2023 के 43 मुकाबले में रॉयल चलिंजर्स बैंगलूर ने लखनओ सूपर जैंट्स को 18 रन सहरा दिया इस मैच के दौरान मैदान में हाई बोल्टेज ड्रामा देखने को मिला मैच के दौरान और मैच के बाद दोनों टीमों के कुछ खिलारी और स्टाप आपस में भिड़ते नजर आए मैच के दौरान पहले RCB के विराट कोली और लखनओ के नवीन अलहक में बिननत हुई मैच के बाद लखनओ के मेंटर गौतम गंभीर से उनकी गर्मा गर्मी बहस हुई दरसल यह पूरा मामला लखनओ की पारी के सत्रावे ओवर में शुरू हुआ था जब विराट स्टम के पीछे से दौरते हुए आए और नवीन को देखकर कुछ इशारा किया इस पर अफगानिस्तान के नवीन भी उनके करीब आगे और दोनों में बहस शुरू हुई इस बहस के दोरान विराट ने अपने जूते की तरफ इशारा भी किया और उसमें से मिट्टी निकाली मानो आवकात की बात कर रहे हो इसके आरसीबी के दिनेश कार्थिक नवीन को और अमपायर कोहली को दूर लिके जाते हैं जिसके बाद अमपायर और मित मिश्ट्रा से काफी जादा बहस हुई हलाकि मकाबला समापत हो जाने के बाद नवीन ने विराट कोहली से हाथ मिलाए उसी दोरान एक बार फिर से दोनों के बीच काहसुनी हो गई इसी बीच गौतम गंबीर भी लड़ाई में कूट पड़े जिसके चलते गर्मा गर्मी का काफी बड़ा महाल देखने को मिला इसी बीच बाजार सभी ने ऐसे में गंबीर और कोहली की लड़ाई को देखकर योगी का बयान सामने आया है जिसमें योगी आदितनात ने बयान देते वे कहा कि इस मकाबले में काफी ज़्यादा गर्मा गर्मी देखने को मिली है यूपी की टीम के साथ कोई भी पंगा ना ले बैंगलूरू की टीम ने बेलकुल भी अच्छा ने किया है गौतम गंबीर एक बैतरीन खिलाडी है साथ में विराट कोहली भी एक माहान खिलाडी है ऐसे मैं दोनों को नहीं लड़ना चाहिए था विराट कोली को ज़्यादा आकरामक नहीं होना चाहिए था विराट कोली के द्वारा आकरामक अंदाज को देखकर हर कोई हैरान रह गया मुझे नहीं लगता है विराट कोली को इतना ज़्यादा आकरामक होने की आविश्यक्ता है तो वहीं गौतम गंबीर को भी मुकाबले के समाथ होने बाद बड़ा दिल रखते हुए विराट कोली को माफ कर देना चाहिए था हाला कि दोनों ने सारी हदे पार कर दी और इस मुकाबले को काफी जादा हाई बोल्टेज बना दिया दोनों की गर्मा गर्मी के चलते मुकाबले में काफी जादा बावाल देखने को मिला लेकिन मुझे उमीद है दोनों खिलाडी एक दूसरे से माफी मागेंगे और क्रिकेट के खेल को शर्मिंदा नहीं करेंगे तो दोस्तों विराट कोली और गतम गंभीर की लड़ाई में बड़ी गलती किसकी रही है अपनी राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दें और ऐसी इशांदार खबरों के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद